दिन की रोशनी ख्वाब बनाने में गुजर गई, रात की नींद बच्चों को सुलाने में गुजर गई। जिस घर में मेरे नाम की तख्ती भी नहीं, पूरी उम्र उस घर को सजाने में गुजर गई। नमस्कार, मैं हूं सौरभ शर्मा, आप देख रहे हैं न्यूज़ नेशन। न्यूज़ नेशन में मैं आपकी एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात कराने जा रहा हूं जो 25 फरवरी को बहुत ही सशक्त किरदार निभाते हुए आपके सामने नजर आएंगी। किरदार बहुत ही सॉलिड है, बहुत ही पावरफुल है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आलिया भट्ट के गंगूबाई काठियावाड़ी किरदार की। आलिया, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया।
आलिया, पहले ये जानना चाहूँगा because this is the third widest release, तीन थ्री थाउजेंड स्क्रीन पे रिलीज़ हो रही है, तो कैसा लग रहा है स्क्रीन पे आके, थिएटर्स में आके? Because बहुत टाइम से इंतज़ार था, लोगों ने कोशिश भी करी, लेकिन सब चीज़ें बेहतर हो रही है और तीन हज़ार स्क्रीन पे आपकी मूवी रिलीज़ हो रही
हाँ, I think मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। ट्वेंटी नाइनटीन के बाद फाइनली मेरी फिल्म थिएटर में रिलीज़ हो रही है uh, और ये फिल्म इस किस्म की फ़िल्म है जो uh, जितना मैं कहूँ इन टर्म्स ऑफ जितना काम हमने किया है, हार्ड वर्क हमने डाला है, उतना कम होगा, uh, क्योंकि दो साल के ब्लड, स्वेट और टीयर्स के बाद फाइनली फिल्म जाके बड़े पर्दे पे रिलीज़ होने वाली है, जहाँ ये फिल्म बिलोंग करती है। तो बहुत एक्साइटेड हूँ और होपफुल हूँ कि लोग लोग थिएटर में ही जाके इस फिल्म को देखें।
है। आलिया, ये जो फिल्म है ये किताब पे आधारित है, माफिया क्वींस ऑफ मुंबई। पूरी पढ़ पाई या पूरी इसको हमने पूरी किताब को जो उसका निचोड़ था उसमें हम उसको लेके आए हैं फिल्म के अंदर, या कुछ पार्ट रह गया है जो दिखाना बाकी?
नहीं, बिल्कुल नहीं। हमने किताब को पूरी तरह से अडेप्ट किया है। पहले मैंने किताब, पहले मैंने नरेशन सुनी स्क्रिप्ट की, फिर स्क्रिप्ट पढ़ी, फिर किताब पढ़ी, फिर किताब के ऑथर से मैं मिली, हुसैन जैदी जी से। um, किताब में बेसिकली it's a chapter, तो वो कपल ऑफ पॉइंट्स बताए गए बताए गए थे कि गंगूबाई इस समय और इस उम्र में बम्बई आई, you know, with her partner at the time, फिर वो कैसे पावरफुल हुई, वो किस किस्म की इंसान बन गई, few important plot points in her life, जैसे आज़ाद मैदान का भाषण, नेहरू जी से मिलना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, करीम लाला का उनके साथ इनकाउंटर, um, वो सारी चीज़ें फिल्मों में है, फिल्म में हैं। और उनकी जो इन बिटवीन थी कि वो कैसे ये सारे पॉइंट्स तक पहुंची, ये हमें फिल इन the blanks करना था बेसिकली, क्योंकि उसके बाद हमें इतना इन्फॉर्मेशन नहीं था। बट ये हमने ऑथर के साथ बैठ के थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग, ऑब्वियसली बहुत रिसर्च करके, संजय सर ने बहुत सारे हिस्टोरिकल्स किए हैं, तो he is very correct about facts. Facts के साथ मेडल ना करके उसे अच्छी तरह से रिप्रेजेंट करके और उसको क्रिएटिव और पोएटिक तरीके से दिखाना बड़े स्क्रीन पे, um, तो वो सब हमने कोशिश किया है।
आलिया, मैंने जो लाइंस बोली उससे कितना इत्तेफाक रखती हैं?
हाँ, मैं एक्चुअली कहने वाली थी, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आपने कहाँ से, मतलब आपने खुद लिखा है? बहुत ही खूबसूरत है।
तो आपको लगता है कि जिस तरह की सशक्त लेडी वो थी, जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू से जब उनका इंटरेक्शन हुआ था, वो जो भी बोलती थी बहुत बिंदास होके बोलती थी। एक उनका एक इंसिडेंट भी है जहाँ पे वो कहते हैं will you marry मी, तो क्या वो फिल्म के अंदर सारे इंसिडेंट्स दिखाए जाएंगे या उस पर भी कोई कई जगह कैंची चलाई गई है?
<laughs> वो आपको फिल्म में देखना पड़ेगा। वो जवाहरलाल नेहरू के साथ जो उन्होंने मीटिंग किया था, we try to stay as authentic towards that moment. और वो आपने एकदम सही कहा है कि बहुत ही बड़ा मोमेंट था, पर उस, उन्होंने कैसे कहा वो आपको फिल्म में देखना चाहिए।
नहीं, वो खैर वो बहुत ही मजाक के तौर पे रहा होगा, लेकिन एक इंसिडेंट और था जहाँ पे बालों में फूल लगाने वाली भी बात थी, तो क्या उन सबको दिखाया जाएगा?
जी, अगर आप पोस्टर, ये पोस्टर में नहीं है, वो पोस्टर में भी नहीं है, अ, अगर <laughs> आप फिल्म में देखोगे तो बालों में फूल तो उसके कॉन्स्टेंटली है, मैंने प्रमोशंस में भी पहना था। एंड आई थिंक, अ, वो गंगूबाई की खासियत थी, सोना, सोने से लदी हुई थी, सोने वाला दांत भी था और वो फूल पहनती थी, और, अम, बॉटल हाथ में हमेशा एक रानी छाप का बॉटल रहता था। <laughs>
आलिया, रियलिज्म और जो ग्लैमर है उसके बीच कैसे आपने इस किरदार को निभाया? क्योंकि रियलिज्म और ग्लैमर और उस एरा की को दिखाना जहाँ पे आंखों में दर्द है और फेस पे इतना पावर है, उसको कैसे मैनेज किया? Because it's like was easy for you और was it difficult for you?
नहीं, इट वाज डेफिनेटली चैलेंजिंग। और एक्चुअली आपने एकदम सही कहा, जब आप इंटेंस इमोशन और आप वो डिपिक्ट कर रहे हो और कहीं आपको तब फिर भी परफॉर्मेंस एंटरटेनिंग बनाना है, ये नहीं कि सब दुखियारी बैठ के पिक्चर देख रहे हैं, it has to be a front foot performance. और वो कैरेक्टर भी ऐसी है, थोड़ी मजाकिया है, थोड़ी इंटेंस है, थोड़ी ह्यूमरस है, थोड़ी गुस्से वाली है, थोड़ी ये, इट्स अबाउट अ कैरेक्टर, उसके अलग अलग ट्रेट्स के बारे में है। तो हम लोग एक टोन पे नहीं बना रहे पिक्चर, क्योंकि ज़िंदगी भी एक टोन पे नहीं होती है। um, तो डेफिनेटली डिफिकल्ट था, पर डिफिकल्टी में ही मज़ा है।
Alia, Meena Kumari की बहुत सारी मूवीज़ आपने देखी, संजय लीला भंसाली की तरफ से कहा गया था या आपने खुद देखा? क्योंकि एरा वही था और उस एरे को रिवाइव करना था और उस, उसको पावरफुल तरीके से दिखाना था।
मैंने मूवीज़ कम, वीडियोस उनके ज़्यादा देखे, जैसे वो गाना गाती है, जैसे वो फेस उनका कैमरे की तरफ एक एक्सप्रेशन का एक अंदाज है। Sir like that softness on the face but intensity in the eyes. उनका चेहरा बहुत ही ब्यूटीफुल था, पर आंखों में एक कांस्टेंट नमी, एक इंटेंसिटी थी। सर वो चाहते थे, वो बिंदी तो he is obsessed with the bindi. और, um, आई थिंक वो एक ओल्ड वर्ल्ड जो चार्म था, क्योंकि अभी हम एक फास्ट लाइफ में हम वो भूल गए, एक थोड़ा सा ठहराव, एक अंडरस्टैंडिंग, एक ग्रेस, एक पॉइज। तो वो चाहते थे कि वो एक किरदार में हो। तो मैंने काफ़ी वीडियोस देखे अलग अलग to kind of you know bring that across.
तो हम ये कहें कि आलिया इतनी रम गई कि ग्लिसरीन का भी इस्तेमाल नहीं किया और शॉट्स के बाद भी इतने इमोशन से भर जाती थी और लगातार आंसू आंसू बहते रहते थे।
Hmm, I am trying to think अगर मैंने कभी भी इस सेट में ग्लिसरीन लिया था। आई एम श्योर एक दो मोमेंट में लिया होगा, बट या आई थिंक अगेन वो आंसू वाली फिल्म नहीं है। <laughs> अ, एक इमोशन, हाँ। देर वर सर्टेन, मैं कहूँगी मोमेंट्स जब बात करने, जब आप कोई कुछ पैशनेटली आप बोल रहे हो तो पैशनेटली अगर मैं एक स्पीच या कुछ बोल रही हूँ तो उसके आफ्टर इफेक्ट्स आपकी बॉडी में भी होते हैं। तो many moments I used to do that और फिर मैं, मेरे हाथ कांपते थे या you know I used to shiver a bit, क्योंकि that would take over the, वो इंटरनली आपको टेक ओवर करता था।
आलिया, आपने श्याम बेनेगल साहब की एक मंडी थी, वो भी आपने देखी, शबाना आज़मी, सोनी राजदान आपकी मॉम उसमें थी, उसमें से क्या आप लेके आए?
एक शॉट है मेरी मम्मी का जो आ, उनका इंट्रोडक्शन है जो मुझे बहुत पसंद आया था, जब वो एक कमरे से बाहर आती है और एक कुछ बोल रही है और her hand is on some door, वो ऐसे खड़ी है, तो मैंने वो, वो खड़े होने का अंदाज़ वो यूज़ किया।
Very nice. एक चीज़ और बताइए, एक डायलॉग है, शक्ति सद्बुद्धि संपत्ति, ये तीनों में ही औरतें हैं और इसमें फिर मर्द क्यों घमंड करे, क्या कहना चाह रहे हैं?
जी, मैं ये मानती हूँ कि जब ये जब गंगूबाई डायलॉग बोल रही है तो ये औरतें को बोल रही है, वो अपने आप के अंदर की पावर को रिकग्नाइज करने को इनकरेज कर रही है और ये बोल रही है और शक्ति संपत्ति सद्बुद्धि ये तीनों ही औरतें, मतलब ये तीनों का स्त्रीलिंग है, तो मर्दों को मतलब मर्दों को गुरूर है पर उनको किस बात का गुरूर? गुरूर तो आपको होना चाहिए, अगर उनको भी गुरूर है फिर भी गुरूर आपको होना चाहिए। तो I think वो बहुत अच्छे से लिखा गया है, प्रकाश जी ने इतना मतलब his dialogues are so beautiful. वो वाह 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 हम लोग करते रहते थे इससे <laughs> शॉर्ट के पहले।
नहीं, वाकई आपकी जो परफॉर्मेंस है, जब अभी मूवी आने वाली है, ट्रेलर्स पे तालियां खूब बज रही हैं और स्टैंडिंग ओवेशन ज़रूर जब आप जाएंगे।
How sweet. Standing ovation तो बहुत बड़ी बात होती है।
आलिया, ये बताइए, जिस तरीके से आपने इस किरदार को निभाया, बहुत ही इंटेंस किरदार है और सशक्त, मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि डायलॉग्स को लेके, उस एरा को लेके आपको लगता था कि यस ये मेरा जो ड्रीम था ये पूरा हो चुका है, because you you always wanted to be Sanjay Leela Bhansali's heroine.
Definitely पूरा तो हुआ ही है और मैं, मैं मैंने कभी ये नहीं सोचा कि इस किरदार के साथ पूरा होगा। तो होपफुली जब if everything goes well और ये सब अच्छा चले, then I will know कि मेरा जो एक बिलीव था कि um, एक विजनरी क्या के विजन के साथ जाना और उनके विजन में बिलीव करना और उनका विजन आपका विजन बनाना, उसमें एक uh, क्या बोलते हैं सकते हो, एक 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 प्योरिटी है और एक uh, uh, बहुत ही सिंप्लिसिटी है which is comes from a very pure place art के तौर पे। वो आप, उसको आप आर्ट कहते हो कि बहुत बिलीफ है इन द विजन. ये मतलब हम लोग मैनिपुलेट नहीं कर रहे, प्रोजेक्ट नहीं बना रहे, it's coming from a very pure place in the heart.
अच्छा अली, ये और बताइए कि एक एक्टर है हु नेवर क्रिटिसाइजेज एनीवन, और जब भी वो कुछ ऐसा बोल जाते हैं तो ऐसे ऐसे ज़रूर करते हैं। <laughs> तो <laughs> तो <laughs> आपको जब आप उन्होंने आपका ट्रेलर देखा, what was the first thought in his mind? और uh, मैं uh, लोग कंफ्यूज ना हो जाएं इसलिए। <laughs>
या हम रणबीर के बारे में बात करते हैं। uh, नहीं, रणबीर ने एक्चुअली फिल्म देखी है, but he loved the trailer. I was waiting क्योंकि I was I was promoting at that time and to call him से ट्रेलर देखा कि नहीं, कैसा लगा types, and he loved the trailer. इन्होंने मैसेज भी भेजा not before I could connect with him, but he seen the film also. तो
आलिया, बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में भी आप गए और जिस तरीके से हमने वीडियोस देखे, बहुत प्यार वहाँ पे भी मिला। अगर वहाँ का कुछ शेयर करना चाहेंगे, क्योंकि वहाँ के लोगों को जिस तरीके से प्यार मिला है वो कमेंडेबल है।
आई थिंक वहाँ जाके जब आप ऑडियंस के साथ पहली बार आपकी फिल्म देखते हो, उनके पास साथ बैठ के, मैं तो ऐसे काफ़ी देख रही थी लोगों के चेहरे, मतलब कोई ऐसे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, कोई रेस्टलेस हो रहा है, कोई सो रहा है कि नहीं, <laughs> मतलब I just wanted to make sure कि सब फिल्म अच्छे से देख रहे हैं। और I think from the first frame onwards he, black frame से ही वो फिल्म के एकदम अंदर घुस गए थे। I could sense their silences, their responses. I mean मैंने ऑब्वियसली पर्सनली जाके लोगों से नहीं पूछा कैसे लगी, कैसे लगी, कैसे लगी, but the end of the film एक एनर्जी आ जाती है एंड I feel like उन्होंने फिल्म पसंद किया। और more than anything for me the experience, वहाँ जाके उनसे मिलना, ठंड में, बारिश में वहाँ पे खड़े होके इतना प्यार देना, it's an irreplaceable experience. और मैंने वहाँ पे भी कहा था कि ये ये लोग, ये ही हमारा एक्सपीरियंस फुलफिल, मतलब एकदम भरपूर बनाते हैं, and without them the experience is totally incomplete.
Thank you talking.
Thank you so much.
तो ये थी आलिया जिन्होंने बताया कि किरदार अगर आपको देखना है, क्योंकि किरदार का अंश उनके अंदर अभी बचा है, अगर लेकिन पूरा किरदार आपको देखना है तो 25 फरवरी थिएटर्स पे जाके देखिए फिल्म को।